Hello students, welcome to my channel. This is Roshan Sir Maths. इस चैनल पे अगर पहली बार हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच सके। आप सभी जानते हैं मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व कर रहा हूं। ऑलरेडी इससे पहले दो वीडियोस अपलोड कर चुका हूं। ये थर्ड वीडियो है क्वाड्रेटिक इक्वेशंस के, वेरी इंपॉर्टेंट के क्वेश्चंस अच्छी तरह लिख लीजिए और प्रैक्टिस कीजिए। चलिए हम क्वेश्चंस देखते हैं। In a class 60 students, boys contributed rupees equal to the number of girls and each girls contributed rupees equal to the boys. एक क्लास में 60 स्टूडेंट्स है, बॉयज जितने हैं गर्ल्स उतने रुपीस कंट्रीब्यूट कर रहे, गर्ल्स जितने हैं बॉयज उतने भी इक्वल कर। सपोज गर्ल्स 30 है तो बॉयज क्या करे 30 रुपीज कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। अगर बॉयज 30 है तो गर्ल्स 30 रुपीज कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। दोनों ग्रुप्स यहाँ पर गर्ल्स एंड बॉयज है। ये लोग टोटल मिलकर क्या करें यहाँ पर 1600 रुपीज कंट्रीब्यूट करें। तो बॉयज कितने हैं गर्ल्स कितने हैं आपको पहचानना है। तो बहुत ही आसान सवाल है, देखिए इसका सोल्यूशन में आप क्या करेंगे, let the number of boys को ले लेंगे एक्स और नंबर ऑफ गर्ल्स क्या हो जाएंगे, ये एक्स में से ये जो टोटल स्ट्रेंथ में से अगर आप गर्ल्स बॉयज को हटा देंगे तो गर्ल्स बच जाएंगे 60। देयर प्रोडक्ट, इसका प्रोडक्ट ले लेंगे आप, क्या हो जाएगा x into sixty minus x, ये प्रोडक्ट हो जाएगा x into sixty minus x is equal to, ये लोग कितने रुपीस कंट्रीब्यूट कर रहे हैं 1600 rupees. X into sixty, sixty x minus x into x, x square is equal to 1600। यहां पर आप देखेंगे तो आपको क्या हो जाएगा ये क्वेश्चन, sixty sixty x minus x square is equal to 1600। लेकिन आपको यहां पर देखेंगे तो क्या हो जाएगा, boys, boys and girls twice है, बॉयज भी है गर्ल्स भी है, तो इसको 2 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आपको, sixty x minus x square is equal to 1600, क्योंकि ट्वाइस है, बॉयज एंड गर्ल्स दोनों भी है। यहाँ पर आप लिख सकते हैं बॉयज एंड गर्ल्स बोलकर लिख सकते हैं आप। ये 120 x minus two x square, इसको अंदर की तरफ ला लीजिए, 1600 इज इक्वल टू 0। ये माइनस टू एक्स स्क्वायर लिखकर plus one twenty x minus sixteen hundred is equal to 0। Minus से मल्टीप्लाई कीजिए, two x square plus one twenty x minus sixteen hundred is equal to 0। Minus से मल्टीप्लाई करने पर two x square minus one twenty x plus sixteen hundred is equal to 0। ये 2 से डिवाइड आप कर सकते हैं पूरे इक्वेशन को, divided by 2 all equation.
क्या हो जाएगा, डिवाइडेड बाई टू टू कैंसिल हो जाएगा, एक्स स्क्वायर टू सिक्सटी ज़ा वन ट्वेंटी, टू एट ज़ा सिक्सटीन is equal to zero. अब यहाँ से आपको फैक्टर्स निकालना है, एट हंड्रेड एक्स स्क्वायर, ये फैक्टर्स अगर आप बहुत आसानी से निकल सकते हैं, फोर्टी ट्वेंटी ज़ा हो जाएगा, ये दोनों माइनस है प्लस फोर्टी में से अगर ट्वेंटी निकाल, फोर्टी ट्वेंटी ज़ा minus into minus, sorry minus into minus plus, ये दोनों को ऐड करेंगे तो सिक्सटी एक्स हो जाएगा। तब आप ये सिक्सटी निकाल के दोनों रख सकते हैं, x square minus forty x minus twenty x plus eight hundred is equal to zero. X common, x minus forty as it is bracket x minus forty, ये minus twenty is equal to zero. दोनों ब्रैकेट सेम हो गए, एक बार एक्स माइनस फोर्टी, यहाँ से x minus twenty is equal to zero. Separate कीजिए, x minus forty is equal to ziro, x is equal to forty, ये x minus twenty is equal to ziro, x is equal to क्या हो जाएगा, x is equal to twenty, ये फोर्टी और ट्वेंटी हो जाएगा। तो बॉयज आपको ले लेंगे, तो बॉयज आप ले लेंगे सिक्सटी माइनस एक्स लिखे थे आप, तो सिक्सटी माइनस फोर्टी हो सकते हैं या सिक्सटी माइनस ट्वेंटी हो सकते हैं। ये हो जाएगा सिक्सटी माइनस फोर्टी हो जाएगा ट्वेंटी, सिक्सटी माइनस फोर्टी हो जाएगा, सिक्सटी माइनस ट्वेंटी हो जाएगा फोर्टी। ये girls is equal to twenty या बॉयज is equal to forty हो सकते हैं या बॉयज फोर्टी गर्ल्स ट्वेंटी भी हो सकते हैं। इस तरह आप इसको सॉल्व करना पड़ेगा। चलिए ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए find the root of the following equation. इसके रूट्स आपको फाइंड आउट करना है, इक्वेशन के रूट्स। तो गिवन ले लेना आपको, given x minus one by x is equal to three, a not equal to ziro के बराबर है ये। यहाँ पर वन डालेंगे, LCM x, x into x, x square, one into one one is equal to three. Cross multiplication करें, x square minus one is equal to three into x क्या हो जाएगा, थ्री एक्स। एक्स स्क्वायर इसको इस तरफ ला लीजिए, minus three x minus one is equal to ziro. ये one into x square one x square करेंगे तो इसको कोई भी फैक्टर यहाँ पर नहीं आते। तो यहाँ पर आपको फॉर्म, यहाँ पर अगर फैक्टर्स नहीं आ रहे तो आप ऐसे टाइम में क्या करेंगे, फॉर्मूला यूज करेंगे, minus b plus or minus under root b square minus four a c by two a. ये फॉर्मूला अप्लाई करना है आपको फैक्टर्स नहीं आने के सूरत में। फैक्टर्स आ रहे तो आप सॉल्व कर सकते हैं। अब a is equal to one, b is equal to minus three, c is equal to minus one. Substitute कीजिए, minus a minus three plus or minus under root b square minus three square minus four a c one into minus one by two a two into one.
Minus into minus plus three plus or minus under root three three ज़ा nine, minus into minus plus four one ज़ा फोर बाई टू वन ज़ा टू, थ्री प्लस आर माइनस, ये दोनों को ऐड कीजिए थर्टीन बाई टू। अब इसको दो बार लिख सकते हैं, एक बार प्लस के साथ लिख सकते हैं थर्टीन बाई टू, एक बार माइनस के साथ लिखते हैं थर्टीन बाई टू। ये आपके दोनों के आंसर्स इस तरह आप सॉल्व कर सकते हो। चलिए एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए the sum of the reciprocals Rahman's age in year three years ago. अगर हम लोग एक नंबर ले रहे हैं उसका रेसिप्रोकल करने पर रहमान की एज तीन साल पहले देखेंगे और पांच साल बाद देखेंगे तो वन बाई थ्री के बराबर होगी। अब प्रेजेंट एज कितनी है आपको फाइंड आउट करना है, बहुत आसान क्वेश्चन है। तो सपोज आप क्या करेंगे, let the number is, let the, यहाँ पर सॉल्व में let the Rahman age is equal to x years ले लेंगे। क्या लेंगे हम, एक्स ईयर्स। उसके बाद थ्री ईयर्स एगो, उल्टा जाना है इसको, थ्री ईयर्स एगो माने पहले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, एक्स माइनस थ्री हो जाएगा। इसको वन डाल के इसका रेसिप्रोकल करेंगे, रेसिप्रोकल क्वेश्चन में दे रखा है, इसका पूरा करना है हमको x minus one by three और इससे रेसिप्रोकल उसके बाद five years now, five years now माने अब पांच साल बाद या अब एक्स प्लस फाइव, इसका रेसिप्रोकल करना है आपको। वन डालकर उल्टा करेंगे one by x plus five. अब ये दोनों का सम करना, sum of the two numbers, पहले वाला होगा one by x minus three, दूसरे वाला होगा one by x plus five is equal to total आपकी एज कितनी है वन बाई थ्री ईयर्स है। ये आपको क्वेश्चन में दे रखा है। अब यहाँ पर आपको एलसीएम लेना है, x minus three x plus five LCM लेके क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कीजिए आप, x plus five minus x minus three one x minus three is equal to one by three. ये एक्स है और यहाँ पर आपको प्लस है, यहाँ पर प्लस लेना, एक्स और एक्स क्या हो जाएगा two x, five minus three क्या हो जाएगा टू बाई, यहाँ पर इसको मल्टीप्लाई करेंगे, एक्स लिख के ब्रैकेट में लिखेंगे x plus five minus three लिखकर ब्रैकेट में एक्स प्लस फाइव, आप चाहे तो डायरेक्ट भी कर सकते हैं वन बाई थ्री। ये two x plus two by x into x x square x into five five x three into x three x three five ज़ा fifteen is equal to one by three.
वन बाई थ्री। अब यहाँ पर नेक्स्ट करेंगे two x plus two by x square, ये दोनों को माइनस करेंगे plus two x minus fifteen is equal to one by three. अब इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कीजिए, ये three into two x plus two is equal to one into x square plus two x minus fifteen. Three to the six x, three to the six, one into x x square, one two the two x minus fifteen. अब नेक्स्ट स्टेप के लिए x square plus two x minus fifteen, इस तरफ ला लीजिए माइनस सिक्स एक्स, इस तरफ ला लीजिए minus six is equal to zero. ऐसा इक्वेशन इसको बनाना है। एक्स स्क्वायर, ये दोनों को माइनस कीजिए फोर एक्स, ये दोनों को ऐड कीजिए twenty one is equal to zero. अब यहाँ से फैक्टर्स निकालिए, ट्वेंटी वन एक्स स्क्वायर, इसके फैक्टर्स बनेंगे सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन माइनस, इसको प्लस ले सकते हैं, इन दोनों को माइनस करने पर फोर एक्स आ जाएगा। तो x square minus seven x plus three x minus twenty one is equal to zero. X common, x minus seven, same bracket x minus seven यहाँ पर ले लेना है, यहाँ पर three is equal to zero, दोनों ब्रैकेट सेम हो गया, एक्स माइनस सेवन, यहाँ से x plus three is equal to zero. Separate कीजिए इसको, x minus seven is equal to zero, x is equal to seven, x plus three is equal to zero, x is equal to minus three. तो अभी प्रेजेंट एज ये लेना है, पॉजिटिव लेना है, Rahman present age is seven years, इस तरह आप इसको लिखना है। एक और क्वेश्चन है वेरी इंपॉर्टेंट, देखिए, a train travel 360 kilometre at uniform speed. एक ट्रेन 360 किलोमीटर यूनिफॉर्म स्पीड से, सेम स्पीड से ट्रैवल कर रही है और it speed had speed had fifty kilometre five kilometre पर मोर देन, अगर उसकी स्पीड 5 किलोमीटर और बढ़ाया जाए तो वो जहाँ पर पहुँच रही है वहाँ पर पहुँचने के लिए 1 घंटा कम समय लेगी। तो सेम जर्नी के लिए find the speed of train की स्पीड आपको फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पर आप लिखेंगे let the train speed is equal to x kilometre per hour, और ट्रेन ट्रैवल कितने किलोमीटर कर रही है वो भी आपको लिखना है यहाँ पे, ट्रेन ट्रैवल 360 किलोमीटर्स। यहाँ पर आपको formula time is equal to distance by speed का फार्मूला यूज करना है आपको। तो इसलिए यहाँ पर स्पीड कितना ले रही, speed 5 kilometre per hour more, more का मतलब ऐड करना है एक्स के अंदर, एक्स प्लस 5।
चलिए सेम स्पीड, पहले 360 किलोमीटर जा रही है सेम स्पीड से, उसके बाद कम समय ले रही है लेस देन, इसलिए हम माइनस लिखे 360 by x plus five is equal to ये एक घंटा पहले। इस तरह इक्वेशन कंप्लीटली ये बन जाएगा। यहाँ से 360 कॉमन ले लेंगे आप, तो one by x minus one by x plus five is equal to one. यहाँ पर आप one by x minus one by x plus five is equal to one by three sixty. यहाँ पर से एलसीएम ले लेंगे x into x plus five, x plus five one ज़ा x plus five minus x one ज़ा x is equal to one by three sixty. X और x cancel, five by x into x, x square, x into five five x is equal to one by three sixty. अब इसको क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे हम, यहाँ पर अगले पेज में कर रहा हूँ, देखिए इसको क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कीजिए, x square plus five x is equal to three sixty into five, x square plus five x is equal to three sixty five से मल्टीप्लाई करेंगे आप eighteen hundred, x square plus five x अंदर की तरफ ला लीजिए minus eighteen hundred is equal to zero. Factors find out कीजिए एटीन हंड्रेड एक्स स्क्वायर, इसके दो फैक्टर्स बनेंगे फोर्टी फाइव फोर्टी ज़ा, आप इसको प्लस ले सकते हैं, इसको माइनस ले सकते हैं, इन दोनों को माइनस करने पर फाइव एक्स ही आंसर आपका आ जाएगा। अब एक्स स्क्वायर ये हटा के दोनों रखीजिए, forty five x minus forty x minus eighteen hundred is equal to zero, x common x plus forty five as it is bracket इधर x plus forty five minus forty is equal to zero, दोनों ब्रैकेट सेम है, एक्स प्लस फोर्टी फाइव यहाँ से x minus forty is equal to zero, x plus forty five is equal to zero, x is equal to minus forty five, x minus forty is equal to zero, x is equal to minus forty, plus forty. जो पॉजिटिव होता है वो लेना है, नेगेटिव को आपको छोड़ देना है। तो यहाँ पर लिखेंगे the train speed is forty kilometre per hour. एक और क्वेश्चन है, देखिए find the nature of the roots, इसके नेचर फाइंड आउट करना है आपको। नेचर ऑफ द रूट्स का formula D is equal to B square minus four A C आपको लेना है। ये आपको ट्रिक याद करना है। अगर डी ग्रेटर देन जीरो, अगर कोई नंबर प्लस में आएगा तो the roots are real and equal लिखते हैं, अगर लेस देन में आया तो the roots are imaginary लिखते हैं, या अगर किसी का आंसर जीरो आ गया तो the roots are real and equal लिखते हैं। ये आपको याद रखना है। तो a is equal to two, b is equal to minus three, c is equal to five. अब इसके अंदर सब्स्टिट्यूट कीजिए, b square minus three square minus four a c, two into five, three three ज़ा नाइन, फोर टू ज़ा एट, फाइव ज़ा forty. D is equal to, ये दोनों को माइनस कीजिए थर्टी वन, तो डी यहाँ पर माइनस आ रहा है less than minus thirty one, तो आप क्या लिख सकते हैं, the roots are imaginary, ये लिखना है, ये हो गया। सेकंड वाला एक और देखिए, A is equal to three, B is equal to minus four root three, C is equal to four. Formula D is equal to B square minus four A C, ये हो जाएगा। बी स्क्वायर क्या हो जाएगा, minus four root three square minus four A C three into four, four four ज़ा सिक्सटीन, square root cancel three, minus four three ज़ा ट्वेल्व, फोर ज़ा फोर्टी एट, सिक्सटीन थ्री ज़ा फोर्टी एट माइनस फोर्टी एट, ये दोनों को माइनस कीजिए zero, D is equal to zero. तो आप क्या लिख सकते हैं, the roots are real and equal लिख सकते हैं, the roots are real and equal. इस तरह अच्छा लगा हो तो एक लाइक जरूर कर देना। Best of luck all the students.